Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, बीएचयू यानी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। यह यूपी के वाराणसी में सिचुएटेड है। इसका बहुत बड़ा कैंपस है। इसमें काफ़ी सारे कोर्सेज करवाए जाते हैं। MBBS BDS के लिए स्टूडेंट दिल्ली के बाद जो इस सराउंडिंग एरिया के स्टूडेंट हैं, यूपी, बिहार, पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, गुजरात, तो ये सारे स्टूडेंट दिल्ली के बाद इसी यूनिवर्सिटी को प्रेफर करते हैं। मेडिकल कोर्सेज जैसे MBBS BDS के अलावा इसमें नौ प्रकार के अदर कोर्सेज भी आईएमएस यानी institute of medical sciences BHU द्वारा करवाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें बीए, बीएससी, बीकॉम, बीएड जैसे कोर्स भी करवाए जाते हैं। इसमें मेडिकल के कौन-कौन से कोर्सेज करवाए जाते हैं, इनमें एडमिशन कैसे होता है, इसके लिए registration कब करना है, इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बीएचयू में साइंस स्ट्रीम के कौन-कौन से कोर्सेज करवाए जाते हैं, मेडिकल के कौन से कोर्सेज करवाए जाते हैं। तो इसमें MBBS, BDS, BMS, BVSc and AH, BSc honours, BSc honours agriculture, MLT, Bsc nursing, B pharma Ayurveda, BOT और Bpt कोर्स करवाए जाते हैं। अब हम इसमें बात करेंगे इन medical courses में एडमिशन कैसे होता है। तो इनमें जो ये चार प्रकार के कोर्सेज हैं, MBBS, BDS, BMS और बीवीएससी, इनमें जो एडमिशन होता है बीएचयू के लिए वो नीट स्कोर पर ही एडमिशन होता है। इसके अलावा जो बाकी कोर्सेज हैं उनमें एडमिशन के लिए बीएचयू अपना खुद का एग्जाम कंडक्ट करवाता है। हालांकि इस बार 2021 सेशन के लिए यूजीसी यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटी का एक ही एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाने की प्लानिंग कर रहा है, जिसका जिम्मा एनटीए को दिया जाएगा। इस टेस्ट का नाम Cucet होगा। ये आपको अपडेट मिलते ही बता दिया जाएगा कि इन कोर्सेज में एडमिशन बीएचयू खुद एग्जाम कंडक्ट करवाएगा या फिर इनमें एडमिशन Cucet 21 के एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू होगा। अब हम इन कोर्स वाइज जानकारी लेते हैं कि इसमें एडमिशन कैसे लेना है। तो सबसे पहले हम MBBS BDS कोर्स की बात करते हैं। तो MBBS BDS में बीएचयू में जो एडमिशन होता है वो नीट स्कोर पर होता है। NEET 21 का रिजल्ट आ जाने के बाद mcc.nic.in की वेबसाइट पर registration करना होगा। इसमें सभी प्रकार की काउंसलिंग एमसीसी द्वारा करवाई जाती है। एक लास्ट की स्टे वैकेंसी राउंड की काउंसलिंग बीएचयू द्वारा करवाई जाती है। इसके अलावा आपको बीएचयू में MBBS BDS admission के लिए और कहीं भी registration करने की आवश्यकता नहीं है।
अब बात करते हैं हम बीएमएस के लिए। अगर आप बीएचयू के बीएमएस कोर्स यानी कि जो आयुर्वेद कोर्स है वो करना चाहते हैं तो इसमें भी एडमिशन नीट स्कोर पर होता है। नीट का रिजल्ट आ जाने के बाद double A triple C dot nic dot in पर आपको registration करना होगा। डबल ए ट्रिपल सी द्वारा काउंसलिंग करवाकर इसमें एडमिशन दिया जाता है। इसके अलावा आपको और कहीं registration करने की आवश्यकता नहीं है बीएमएस कोर्स के लिए। अब बात करें जो वेटनरी कोर्स होता है, बीवीएससी एंड एएच जो वेटनरी कोर्स होता है, इस कोर्स में एडमिशन भी नीट स्कोर पर होता है। इसमें बीएचयू द्वारा खुद के द्वारा काउंसलिंग करवाकर एडमिशन दिया जाता है। इसमें आपको registration पहले करना होगा, यानी कि जब बीएचयू अदर कोर्सेज के एग्जाम के लिए एप्लीकेशन फॉर्म फिल करवाता है, जिसे यूईटी कहा जाता है, उसके साथ ही आपको सिर्फ registration फीस देकर registration करना है। ये शायद एप्लीकेशन फॉर्म अप्रैल में भरे जाएंगे इस साल के लिए। और नीट का रिजल्ट आ जाने के बाद नीट स्कोर बीएचयू की वेबसाइट पर अपडेट करना है और नीट स्कोर के बेस पर ही बीएचयू ऑनलाइन काउंसलिंग करवाकर एडमिशन देता है, इस कोर्स के लिए एडमिशन देता है। तो ये जो मैंने आपको चार प्रकार के कोर्स बताए हैं, ये नीट स्कोर पर ही इनमें एडमिशन दिया जाता है। अब हम बात करें जो बीएससी ऑनर्स है, बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर है और एमएलटी जो कोर्स हैं, इन कोर्स में एडमिशन के लिए बीएचयू अलग से एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाता है। इसके एप्लीकेशन फॉर्म अप्रैल में स्टार्ट हो जाएंगे और जून में एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। इन कोर्सेज के अलावा जो बाकी कोर्स जैसे बीए, बीएससी, बीकॉम, बीएड इत्यादि के लिए भी इसी के साथ एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। एग्रीकल्चर के लिए भी इसमें अलग से एग्जाम होता है। एग्रीकल्चर के लिए इसमें 15% के लिए आईसीआर के थ्रू एडमिशन होता है और 85% सीट के लिए बीएचयू खुद एग्जाम कंडक्ट करवाता है। मैं आपको पहले बता चुका हूं कि इस साल देखते हैं एग्जाम ये बीएचयू खुद कंडक्ट करवाएगा या फिर Cucet के अंडर होगा, तो दोनों ही कंडीशन में आपको एग्जाम तो देना ही देना है बीएचयू का। तो ये हो गई इन कोर्सेज की बात बीएससी ऑनर्स के लिए, जिसमें आप बीएससी करते हैं, Bsc agriculture और एमएलटी कोर्स जो मेडिकल कोर्स है, उन कोर्सेज में एडमिशन और registration के बारे में।
अब हम बात करते हैं आगे जो Bsc nursing है, बी फार्मा है, Bot है, Bpt है, इन कोर्सेज के लिए इसमें आईएमएस द्वारा अलग से एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता है Bsc nursing के लिए, बी फार्मा के लिए, बीओटी के लिए और Bpt के लिए। इनके लिए एक साथ ही एप्लीकेशन फॉर्म फिल करवाए जाते हैं। तो इसमें जो इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे वो एप्लीकेशन फॉर्म जून जुलाई में, सॉरी अप्रैल मई में स्टार्ट हो जाएंगे और इनका जो एग्ज़ाम होगा वो जून जुलाई में होगा। इसमें एडमिशन के लिए काउंसलिंग बीएचयू द्वारा खुद के द्वारा ही करवाई जाती है। तो इसमें अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो जैसे ही इसके registration started होंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो आप इससे Bsc nursing कर सकते हैं, बी फार्मा आयुर्वेदा कर सकते हैं, बीओटी कर सकते हैं और Bpt कर सकते हैं इसमें। तो दोस्तों ये जानकारी थी बीएचयू में करवाए जाने वाले मेडिकल कोर्स के बारे में। जैसे ही इन कोर्सेज के लिए एंट्रेंस एग्जाम के लिए registration started होंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप भी www.bhu.ac.in की वेबसाइट पर visit कर सकते हैं या bhu.ac.in/ims की वेबसाइट पर visit करके इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। बाकी जैसे ही अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।